तो यहाँ पर हमारा हिकविजन कंपनी का पूरा cctv कैमरे का सेटअप लगा हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हैं। और यहाँ पे हमारे हिकविजन कंपनी की cctv कैमरे के dvr में प्रॉब्लम ये आ रही है कि date and time जब भी हम सेट करते हैं तो यहाँ पे date and time change हो जाता है। जैसा कि आप देख सकते हैं video में, अभी date and time आप यहाँ पे देखिए, करंट का डेट हमारा एक एक उन्नीस सौ सत्तर और टाइम भी हमारा गलत दिखा रहा है, जिसकी वजह से होता क्या है, जब भी हम कोई प्ले बैक देखते हैं, कोई recoding देखते हैं बैक की, जैसे हम अगर प्ले बैक में जाएं, पासवर्ड डाल के इंटर करें, तो यहाँ पर प्ले बैक में हमारी वो recoding नहीं दिखाता, क्योंकि यहाँ पे डेट हम कोई और सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट जो है डेट हमारी कुछ और सेलेक्ट है। तो इस केस में हम करेंगे क्या, तो जो हमारे dvr की जो एक बैटरी होती है जिससे हमारी सारी सेटिंग सेव होती है, वो बैटरी पूरी तरह से डिस्चार्ज हो जाती है, डिम कहने हो जाती है। तो उस बैटरी को आज हम रिप्लेस करेंगे। इस video में आपको बताएंगे किस तरह से इस बैटरी को रिप्लेस करने के बाद date and time को आपको सेट करना है और इस प्रॉब्लम को आपको रिजॉल्व करना है। तो अगर आपके भी हिकविजन कंपनी की या फिर किसी और कंपनी के dvr में ये प्रॉब्लम आ रही है तो इसी तरह से इस video को देखने के बाद इस प्रॉब्लम को आप रिजॉल्व कर पाइए। तो जैसा कि मैंने आपको दिखा दिया कि मेरा हिकविजन कंपनी का पूरा ये सेटअप है, उसमें प्रॉब्लम क्या है date and time की। तो आप फटाफट पहले अपने कैमरे को पूरा ऑफ कर दीजिएगा और उसके बाद ज़रूरत पड़ेगी आपको एक स्क्रू ड्राइवर की इस dvr को ओपन करने के लिए। तो यहाँ पे हम इसका पावर पहले निकालते हैं। यहाँ पे पावर हमने निकाल दिया है। इसके बाद माउस वगैरह निकाल दीजिएगा, डिस्प्ले केबल जो भी कनेक्ट होगी उसको रिमूव कर दीजिएगा, कैमरे जितने कनेक्ट होंगे उसको बहुत ही आसानी के साथ निकाल दीजिएगा। आपको इस तरह से रोटेट करना है, रोटेट करने के बाद बाहर की तरफ खींच लेना है, ये केबल आपकी निकल आएगी। ये dvr हमारा फ्री हो चुका है। अब इसको बैक साइड मूव करेंगे। अब यहाँ पे देख लीजिएगा कि आपके dvr में किस तरह स्क्रू लगा हुआ है, बैक साइड लगा हुआ है, साइड में लगा, जैसे भी लगा होगा इसको ओपन कर लीजिएगा। अब यहाँ पे सारे स्क्रू खुलने के बाद इस पैनल को आपको निकाल लेना है। अब ये dvr हमारा ओपन हो चुका है। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके की सेल आपको मिल जाएगी। इस सेल को आपको रिप्लेस करना है। कुछ इस तरीके के आपको ऑनलाइन मिल जाएगी या ऑफलाइन ले लीजिएगा। इसका लिंक video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको बाई करने के लिए सिंपल ये बताना C R one two two zero का हमें सेल चाहिए, थ्री what का। ये सेल लेने के बाद इसको रिप्लेस करना है, तो इस सेल को पहले निकालना है हमें। ये सेल हमारी निकल चुकी है। फिलहाल इसको चेक करके हम आपको दिखा देते हैं कितना वाट इसमें आ रहा है अभी। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस सेल में जरा सा भी जान नहीं बची हुई है। अब मैं नए सेल को चेक करा के आपको दिखा देता हूँ उसमें कितना दिखाता है। यहाँ पे देख सकते हैं थ्री what से ज़्यादा हमारा यहाँ पे पावर आ रहा है इस नए सेल में। तो इसको रखते हैं साइड में। अब इस सेल को हम यहाँ पे इंसर्ट करते हैं। ध्यान रहे जैसे आपने सेल को निकाला था उसी तरीके से आपको लगाना है। फिर उसके बाद पुश कर देना है। यहाँ पे सेल लग चुका है। तो यहाँ पे बैटरी रिप्लेसमेंट का हमारा पूरा काम कंप्लीट हो चुका है। तो dvr को आप क्लीन कर लीजिएगा अगर आपने खोला है ब्रश वगैरह से। इसके साथ आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे ऑल क्लिक कर दीजिएगा। video लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए। तो फटाफट इसको पैक करने के बाद हम इसको एक बार चेक करेंगे। तो यहाँ पे dvr हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो फटाफट इसको ऑन करते हैं, सारे प्लग कनेक्ट करते हैं। सबसे पहले बीएनसी कनेक्टर को कनेक्ट करेंगे, कैमरे केबल को, इसके बाद डिस्प्ले केबल को लगाएंगे, इसके बाद माउस को लगाएंगे। अब यहाँ पे पावर अडॉप्टर लगाएंगे जहाँ पे हमारा dvr ऑन हो चुका है। तो फटाफट चलते हैं स्क्रीन पर। तो यहाँ पे कैमरा हमारा ऑन हो चुका है। तो करंट डेट एंड टाइम जो भी होगा उसको हमें सेट करना पड़ेगा। उसके लिए हमें माउस से राइट क्लिक करना पड़ेगा, मेनू में क्लिक करना पड़ेगा, फिर यहाँ पे जो पासवर्ड होगा पासवर्ड इंटर कर लीजिएगा। फिर यहाँ पे आपको जाना कॉन्फ़िगरेशन में। इसके बाद यहाँ पे आपको जनरल में सारी सेटिंग आपको मिल जाएगी। सबसे पहले टाइम जोन सेलेक्ट कर लीजिएगा। टाइम जोन हमारा जो रहेगा न्यू दिल्ली रहेगा, तो ये हमारा टाइम जोन है, इसको हमने सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद डेट फॉर्मेट सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले मंथ डेट ईयर है, तो इसको हम चेंज कर लेते हैं, डेट मंथ ईयर कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप देख लीजिएगा सिस्टम डेट में आप जो भी डेट होगा करंट का उसका करंट डेट चूज कर लीजिएगा। अगर आपके dvr का मॉडल डिफरेंट होगा तो आपका डिफरेंट जो है वहाँ पे इंटरफेस आ सकता है, तो अपने हिसाब से उसको सेट कर लीजिएगा। ये सारी डिटेल यहाँ पे फिल करने के बाद इसके बाद आपको अप्लाई कर देना है। फिर इसके बाद बैक आना है आपको, फिर राइट क्लिक करना। अब यहाँ पे देख लेना करंट डेट एंड टाइम आपका सही दिखा रहा है कि नहीं दिखा रहा। तो जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं जो करंट डेट था हमारा करंट डेट दिखाने लगा है और यहाँ पे करंट जो है टाइम भी दिखा रहा है। यहाँ पर अब से जो recoding आपकी स्टार्ट होगी वो recoding भी सही दिखाएगा और करंट टाइम में भी टाइम और डेट दोनों सही दिखाएगा। तो आई होप आपको इस video में जानकारी मिल गई होगी किस तरह से अपने cctv कैमरे के dvr की बैटरी को रिप्लेस करने के बाद डेट एंड टाइम की प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर पाएं। बहुत ही आसान स्टेप में मैंने इस video में आपको बता दिया है। इसके साथ अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं या हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहां मैसेज कर सकते हैं। जो मैंने बैटरी रिप्लेस की इसका लिंक video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर इसके साथ इस video से थोड़ा सा भी आपको सपोर्ट मिला होगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ऑल क्लिक कर दीजिएगा। video लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए। तो मिलते हैं अगली video में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।